इजराइल फिलिस्तीन का युद्ध जो है वो बड़ा होता जा रहा है, सोचिए। और जैसे जैसे युद्ध लंबा खींचता जा रहा है, इजराइल की पोल पट्टी खुलती जा रही है। आईसीजे इंटरनेशनल जस्टिस कोर्ट ने कहा है कि इजराइल युद्ध का गुनाहगार है और उसे कुछ बड़े आदेश दिए हैं। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. यमन के लड़ाके जो हैं हूती, उसने लाल सागर में अपना वर्चस्व लगातार जारी रखा है। वहीं ईरान अब लगातार भूमध्य सागर में अपना जलवा दिखा रहा है और एक भी जहाज न इजराइल से जा सकता है न इजराइल आ सकता है। ईरान ने फारस की खाड़ी में एक और तेल टैंकर जब्त किया। ईरान के इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स ने कहा कि 28 एक 2024 को उसने पारस की खाड़ी में ईरानी बंदरगाह शहर बुशहर के करीब 2 मिलियन लीटर ईंधन ले जा रहे एक तेल टैंकर को जब्त कर लिया। टैंकर पर ओशिनिया का झंडा लगा हुआ था। विवरण की प्रतीक्षा। सोचिए, आपको अगर एशिया से कारोबार करना है, दुनिया की सबसे बड़ी आबादी एशिया में रहती है। चीन एशिया में, भारत एशिया में, पाकिस्तान एशिया में, खाड़ी देश सारे एशिया में, तो जनसंख्या जो है वो एशिया की ताकत भी है। चीन एशिया में सबसे बड़ी दुनिया की आबादी एशिया, सबसे बड़ा मार्केट एशिया, तो कारोबार भी आपको एशिया में करना पड़ेगा। तो एशिया के देशों से आप बैर नहीं पा सकते। और उसमें भी सोचिए, यूरोप से लगता हुआ है, जैसे हम लोग पूरब की तरफ हैं, यूरोप, यूरोप पश्चिम में है। पश्चिम खत्म कहाँ से होता है? खाड़ी एकदम तुर्की, यूरोप का उसको गेट कहा जाता है। और लास्ट में आता है आपको थाईलैंड, वियतनाम, हांगकांग, और पूरब चले जाइए तो पश्चिम से पूरब, तो पूर्व हम लोग पूरब में रहते हैं, ये सबसे बड़ी बात है। और सोचिए किस तरह से एशिया में इजराइल के कारोबार चौपट है। तो अब जाकर अमेरिका को लगातार ईरान जो है वो सबक सिखा रहा है। और इजराइल फिलिस्तीन युद्ध का सीधा सीधा असर तीन देशों के पेट पर पड़ रहा है, इजराइल, अमेरिका और ब्रिटेन। और समुद्री रास्ते तो इनके लिए एकदम बंद है, ठप है। और इराकी इस्लामिक रेसिस्टेंस ने कल एआई टर्न्फ में तीन अमेरिकन सैनिक मार गिराए और तीस से ऊपर घायल किए हैं। आज खबर आ रही है कि इराकी रेसिस्टेंस ने उत्तरी इजराइल पर हमला किया है और ये सबसे बड़ी खबर है। सोचिए, अमेरिकी सैनिक भी मारे जा रहे हैं। सोलह वर्षीय फिलिस्तीन युवा यसीर शेर जैसोलम बेथलेहम तोका के पास आईडीएफ टुकड़ी से अकेले भिड़ गया। टकराव के दौरान उस पर गोलियां चली। आईडीएफ ने उसके पास से एम्बुलेंस नहीं पहुंचने दी। युवा सही। सोचिए किस तरह से, इसी तरह से अंग्रेज कर रहे थे। अंग्रेज तो सोचिए आज़ादी की लड़ाई है ये। फिलिस्तीनी, एक एक फिलिस्तीनी लड़ रहा है, उसे लगता है कि आज़ाद होना है। इजरायली पोर्ट सिटी हाफिया में फिलिस्तीनी लड़ाके ने आईडीएफ सैनिकों को पहले कार से कुचला, फिर कुल्हाड़ी लेकर कार से बाहर निकला और बाकी सैनिकों पर हमला कर दिया।
गोली लगने से लड़ाका घायल है। तो लगातार इस युद्ध में एक बड़ा मैसिव हिंसा हो रही है और ये युद्ध जो है अब आज़ादी की लड़ाई बन चुका है। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस के लड़ाकों की नेबलस स्ट्रीट और नासिरा स्ट्रीट के पास आईडीएफ के खिलाफ हिंसक झड़पें शुरू हो गई है। और हिजबुल्लाह ने एक बार फिर से हिजबुल्लाह द्वारा बरकन मिसाइलों से इजराइल के ब्रॉनिट बैरक का निशाना बनाया गया। इजरायली मीडिया के अनुसार दो आईडीएफ सैनिक घायल हो गए हैं। तो हिजबुल्लाह के जो लड़ाके हैं वो सीधे सीधे हमला कर रहे हैं। आईडीएफ ने पूर्वी नेबलस, बलाटा और ऑस्कर शिविर के पास सुबह आक्रमण किया। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस ने सेनानियों और आईडीएफ के बीच सशस्त्र झड़पें हुई हैं। भारी लड़ाई के बाद आईडीएफ के रेसिस्टेंस की गोलीबारी के सामने बलाटा और ऑस्कर शिविर से हटना पड़ा है। ये सबसे बड़ी खबर है जो आपको बता रहा हूँ, सोशल मीडिया पर वायरल है। और आईडीएफ ने जेनिन शहर में बिजली काट दी है। जेनिन सरकारी अस्पताल में गोलीबारी के बाद भारी मात्रा में आंसू गैस छोड़े और प्रसूति वार्ड को निशाना बनाया है। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस से सशस्त्र झड़पें मुख्य शहर से पूर्व दीर अबू, दक्षिण दक्षिण कफरदान और पश्चिमी अल अमून शहर तक फैल गई है। ये सार, वही सारी करतूतें हैं इजराइल के और इसीलिए इंटरनेशनल जस्टिस को उसने उसको दोषी माना है। पहली बार यमन ने अमेरिकन नौसेना पर हमला किया गल्फ ऑफ अदेन में। जहाज का नाम लेउस बी पुलर संयुक्त राज्य अमेरिका की नौसेना के लिए एक उद्देश्य निर्मित एक्सपीडिशनरी मोबाइल बेस जहाज था। पहले यह मोबाइल लैंडिंग प्लेटफॉर्म के रूप में वर्गीकृत किया गया था और फिर एक फ्लोर फॉरवर्ड स्टेजिंग बेस के रूप में वर्गीकृत किया गया वर्गीकृत किया गया। यह जहाज यमन पर बमबारी कर रहे अमेरिकी बलों का समर्थन कर रहा था। सोचिए, अमेरिका के जहाज़ों पर अब सीधा सीधा हमला कर रहा है यमन के लड़ाके जो हैं, खा, खासकर लाल सागर में। नेबुलस बलाटा शिविर के पास पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस और आईडीएफ में जबरदस्त युद्ध चल रहा है। रेसिस्टेंस आईडीएफ सैनिकों को गोलियों और विस्फोटक उपकरणों से निशाना बना रहा है। ये सबसे बड़ी खबर बता रहा हूँ। जेनिन पर आक्रमण कर रही आईडीएफ और पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस के बीच सशस्त्र झड़पें शुरू हो गई हैं। लड़ाई का मुख्य केंद्र जेनिन के नेबुलस स्ट्रीट है। आईडीएफ इस बार विस्फोटक उपकरण से लैस है। रेसिस्टेंस भी अपने उपकरण लेकर मैदान में है। जेनिन पर आक्रमण कर रही आईडीएफ और पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस के बीच सशस्त्र झड़पें शुरू हो गई हैं। लड़ाई का मुख्य केंद्र जेनिन के नेबुलस स्ट्रीट है। आईडीएफ इस बार विस्फोटकों उपकरण लैस है। रेसिस्टेंस भी उपकरण लेकर मैदान में है। और हिजबुल्लाह ने 27 एक 2004 को इजराइल के रस अल नकपुरिया साइट पर सफल हमला किया है। तो तमाम ये बड़े हमले हैं। इजराइल के जो तीन जगह पर मोर्चा संभाला हुआ है, हमास जो है वो ग्राउंड जीरो पर लड़ रहा है, हूती जो है वो समुंदर में लड़ रहा है और हिजबुल्लाह जो है वो आसमान में मिसाइलें दाग रहा है। ग्यारह आईडीएफ सैन्य वाहन पूरी तरह से नष्ट हो गए हैं, सात ड्रोन जब्त किए गए हैं, एक स्काईलार्क टोही विमान जब्त किया गया है। आईडीएफ फील्ड कमांड सेंटर और अन्य सैन्य जमावड़ों पर मोटार गोलों से छह बमबारी की जा रही है।
तो ये तमाम बड़ी खबरें हैं जो मैं आपको बता रहा हूं। सोचिए तो 27 तारीख को सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ। इजरायली मीडिया ने उस क्षण को प्रकाशित किया जब गजा में आईडीएफ सैनिक पर रॉकेट से हमास ने हमला किया, इजरायली मारे गए और घायल हुए हैं। एक दिन तो 24 सैनिकों को एक साथ मार दिया था। इराकी प्रतिरोध द्वारा हमले में अल तनफ जॉर्डन सीरिया सीमा पर तीन अमेरिकी सैनिक मारे जाने के बाद बिडेन का कहना है कि अमेरिका जवाब देगा। सच तो यह है कि Gaza, Lebanon, Red Sea, Gulf Aden, Iraq, Syria में मार झेलने के बाद अमेरिका इजराइल गठबंधन के पास दो विकल्प है, आत्मसमर्पण या युद्ध का विस्तार। तो सोचिए ये युद्ध अगर नहीं रुकता है तो ये युद्ध और बड़ा होता जाएगा और धीरे धीरे अमेरिका पूरी तरह से एक्सपोज हो चुका है और अमेरिका के बारे में सबको पता चल गया कि वो चोरी से इजराइल की मदद कर रहा था। गजा युद्ध का दायरा भी बढ़ गया है। यूएस के Syria, Jordan, Al Tanf military base पर इराकी रेसिस्टेंस हमले से तीन अमेरिकन सोल्जर मारे गए, चौबीस घायल। चीजें तेज गति से बढ़ रही है, कुछ भी हो सकता है। सोचिए, अमेरिका कह रहा है कि हम इसका बदला लेंगे। सवाल है कि वो इजरायली अब किसी के काबू में नहीं है और फिलिस्तीन किसी से डर नहीं रहा है। पहली बार अल तनफ अमेरिकन बेस पर इराकी रेसिस्टेंस हमले में तीन यूएस सोल्जर मारे गए, चौबीस घायल है। तीस हजार से चालीस हजार अमेरिकन सैनिक है गल्फ देशों में, चालीस से ज़्यादा उसके सैनिक ठिकाने हैं, उन पर लगातार हमला जो है वो जारी है। सीरिया में अमेरिका के अल तंफ बेस पर, सोचिए सीरिया में अमेरिका के बेस पर इस्लामिक रेसिस्टेंस ऑफ इराक के सिर्फ एक हमले में चौंतीस अमेरिकी घायल हो गए हैं। ये सबसे बड़ी खबर बता रहा हूँ, किस तरह से सीरिया हो या इराक हो, इन तमाम अफगानिस्तान हो, जहाँ जहाँ उसके सैनिक अड्डे हैं वहाँ वहाँ भारी बमबारी हो रही है। लेबनान से हिजबुल्लाह द्वारा दागे गए रॉकेट इजराइल की अरब अल अमरेस साइट पर गिरे, जिससे एक बड़ा विस्फोट हुआ है। तो लगातार लेबनान जो है वो मार रहा है, हथियार चला रहा है। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस ने गजा ताल अल हवा क्षेत्र में आईडीएफ सैनिकों और वाहनों पर मोटार गोलों से बमबारी की है। रेसिस्टेंस ने खान यूनिस, अल अमल पड़ोस, अल जैरात, अल अकदा में आरपीजी गोलों से तीन आईडीएफ सैन्य वाहनों को निशाना बनाया है। ये सबसे बड़ी खबरें हैं। इराक प्रतिरोध में सीरिया के चार अमेरिकन ठिकानों पर इजराइल के अंदर एक इजरायली अड्डे को निशाना बनाया गया। अमेरिकी ठिकाने अल सदादी, अल रुकबन, अल तनफ, खिरबेट अदनान, तो ये तमाम जगहों पर उसके हमले हो रहे हैं। तो अमेरिका के ठिकानों पर भी खाड़ी देशों ने कहा था कि इजराइल की मदद बंद करो या हम हमला करेंगे। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस ने गजा, खान यूनिस, अल अमल पड़ोस में अल यासीन 105 गोले से दो आईडीएफ मरकेवा टैंक को निशाना बनाया है। तो ये तमाम बड़ी खबरें हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल है। और ICJ रूलिंग, सोचिए सबसे बड़ी खबर जो मैंने आपको बताया था, किस तरह से इंटरनेशनल चीफ जस्टिस कोर्ट ने दोषी ठहराया है।
ICJ रूलिंग के छह बिंदु जो आपको याद रखने होंगे। इजराइल को गजा में पैलेस्टीनियंस पर हमले बंद करने होंगे, ये कहा है इंटरनेशनल कोर्ट ने। इजराइल को फिलिस्तीनी समूह के खिलाफ उकसाने वाली हरकतें बंद करनी होगी। इजराइल गजा में मानवीय सहायता नहीं रोक सकता। इजराइल गजा में जेनोसाइड के सबूत नहीं मिटा सकता। इजराइल को एक महीने के अंदर कोर्ट में जवाब दाखिल करना होगा। सभी पार्टियों और सभी देश अंतर्राष्ट्रीय मानवतावादी कानून इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ से बंधे हुए हैं। तो ये बड़ी बात कही है जिसको लेकर पूरी दुनिया में अब साफ हो गया है। सोचिए, अब तो कोर्ट ने भी कह दिया है कि इस देश में और दुनिया में आतंकवाद का सबसे बड़ा कोई गढ़ है तो वो इजराइल है। बस भारत के भक्त इसको नहीं मान रहे हैं। और ये सबसे बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर वायरल। तो सोचिए, इंटरनेशनल कोर्ट ने साफ-साफ कहा है कि इस पूरे युद्ध के लिए इजराइल दोषी है, तो असली आतंकी कौन हुआ, इजराइल या हमास? मीडिया के दम पर, गोरी मीडिया, यहूदी मीडिया के दम पर हमास और फिलिस्तीन को बदनाम किया जा रहा था, जैसे भारत में मनुवादी मीडिया के दम पर बहुजन नेताओं को बदनाम किया जाता है। आप लोग प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।